Gopal Negi blog में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो गाइस बज चुके हैं शाम के छः और आज पहाड़ों में मौसम की बात करें तो गाइस सुबह से बहुत ज़्यादा धूप लगी हुई है और आज अभी भी बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। तो दिन में बहुत ज़्यादा धूप लगी थी। तो पहाड़ में जिस प्रकार से एक हफ्ते दो हफ्ते तक पहाड़ों में बारिश हो रही थी, उसके बाद बहुत ज़्यादा गर्मी हो चुकी है। अभी पसीने से देख सकते भर चुके हैं। तो आज ब्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ नोहला से। अभी हम आ रखे हैं आम तोड़ने के लिए। भासू और कानू अभी जा रखे हैं पानी लेने के लिए और पन्नी लेने के लिए। और यहाँ पे बॉबी और अभी मैं यहाँ पे आम तोड़ रहे हैं। उसके बाद चलेंगे गए यहीं घूमने के लिए। तो अभी हम घूमने गए थे तो पीपल के पेड़ से वहाँ से इधर को आ चुके हैं। तो अभी मैं इतने आम मैंने तोड़ दिए, यहाँ पे दिखाते हैं आपको आम। तो पहाड़ों में आजकल आम ही खा रहे हैं हम, काम ऐसे घूमने कम जा रहे हैं और आम ज़्यादा खा रहे हैं। तो यहाँ पे भूमि भी आ चुकी है आम लेके, ये देख सकते हैं इतने आम लेके आ चुकी है। जो अभी मैंने आम तोड़े, तो अभी जो मैंने अभी आम तोड़े मैं वो दिखाता हूँ। भूमि ने अभी चार आम तोड़े, मैं ला रखा हूँ तीन, बॉय भाई ने भी एक ही तोड़ा। तो अभी हम पत्थरों से इनको तोड़ते हैं क्योंकि गाइस ये बहुत ऊंचाई पे होते हैं जहाँ पे हमारे जाने की बस की बहुत कम होती है, क्योंकि आजकल बारिश की वजह से काई भी लग चुकी है तो फिसलने वाला भी हो जाता है। तो देख सकते हो इतने बड़े बड़े पेड़ हैं, इसमें जाना तो ऐसे मुश्किल है, तो ऐसे हम चले भी जाते हैं। तो अभी हम यहाँ पे पत्थरों से बॉय भाई वहाँ पे पत्थर टीप रहे हैं, तो वहाँ से अभी हम आम और दोबारा से तोड़ेंगे। तो यहीं पे खाते हैं आमों को और मैंने अभी दिखाता हूँ आपको कितने आम गाइस। तो गाइस मैंने इतने आम अभी मैंने इतने तोड़ दिए और देख सकते हो रसीले और पहाड़ी रसीले आम कह सकते हो इनको। तो यहाँ पे पहले इनको खा लेते हैं। तो गाइस फाइनली आ चुके हैं बॉबी लोगों के घर आम खा के। मैं, भासू, कानू और यहाँ पे बॉबी, हम तीन यहाँ पे अभी बैठे हुए हैं, देख सकते हो बॉबी भाई लगे हैं mobile पर। तो अभी हम जा रहे हैं यहाँ से, मैं, भासू लोग सभी जा रहे हैं मलवाकली को घूमने के लिए, क्योंकि बहुत टाइम बाद जा रहे हैं मलवाकली। तो चलते हैं आज मलवाकली को घूमने के लिए। तो पूरा बादल, कितना बड़ा बादल यहाँ पे लग चुका है, पूरा काला है काला। और ये आ रहे हैं मेरे साथ दो जने। तो ये देख सकते हो पूरे कुरी के पेड़ और ये घर भी दिख नहीं रहे, उधर को जो घर है वो नहीं दिख रहा, और ऊपर मलवाकली भी नहीं दिख रहे क्योंकि बहुत ज़्यादा पेड़ों से घिर चुके हैं। रेस गोहत और इसमें भट हो रहे हैं सोयाबीन। यहाँ पे देख सकते हो ये आंवला का पेड़। तो ऊपर चलते हैं मलवाकली। तो गाइस फाइनली मलवाकली पहुँच चुके हैं और यह है पुराने ज़माने के घर जो बाहर रहते हैं और उनका पूरा खो देख सकते हो। इसमें पत्थर बिछे हैं नीचे पत्थर, इसमें पहले बैठते थे लोग, मतलब गेहूँ चूटते थे इसमें, गेहूँ रखते थे और बहुत दाल रखते थे। और आज देख सकते हो पूरे घर के यहाँ तक ऊपर छत में देख सकते हो, यहाँ पे आपको पेड़ दिख रहे हैं। ये हाल है आजकल पहाड़ों में पलायन होने के बाद। और ये पूरे जो घास ही घास दिखी होगी आपको पूरे खो में इधर तक, लग भी नहीं रहा खो जैसा इधर को। और इधर है पंकु लोगों का घर। तो गाइस फाइनली हम पहुंच चुके हैं मलवाकली पंकु लोगों के घर। और पंकु अभी गोट बैठा हुआ है, तो अभी आपको दिखाते हैं। और यहाँ पे धंधा यहाँ पे बैठे हुए हैं। तो यहाँ पे इनके पीछे से देख सकते हो फूल हो रखा है, फूल का पेड़ है और उस पर अलग अलग प्रकार के। तो गाइस यहाँ पे फूल का पेड़ है, देख सकते हो। इसके पत्ते भी हल्के हल्के देख सकते हो, हल्के हल्के लाल लाल होते हैं। और इस पर आजकल फूल भी आ रखे, छोटे छोटे फूल आ रखे हैं, देख सकते हो। और यहाँ पे इनका तेज पत्ता भी है। और आजकल इन्होंने अचार, आजकल गांव में सभी लोग मतलब अचार बना रहे हैं क्योंकि आम का सीज़न भी आ रखा है। तो इन्होंने दो डिब्बे अचार के बना रखे हैं। और यह तेज पत्ता जो है भासू ला रखा है देखने के लिए, यह भी अच्छी तरह सूखा भी नहीं है, आधा सूख चुका है और आधा भी ऐसे ही है।
तो गाइस यहाँ पे पंकु लोगों ने यहाँ पे अचार बना रखा है, पहाड़ी अचार आम का, और इसमें देख सकते हो इसमें ऑयल ज़्यादा रखना पड़ता है। तो आपको दिखाते हैं ये इस प्रकार से अचार होता है, पहाड़ी अचार आम का। तो गाइस यहाँ पे इतना खूबसूरत फूल और क्या फूल का नाम पता नहीं, पता नहीं कौन सा फूल है, वाइट कलर का है और इतना प्यारा लग रहा है। और ये है इनके गार्डन जिसमें इन्होंने फूल उगा रखे हैं। और आजकल और गाइस आजकल इन्होंने मक्के और भी यहाँ पे आजकल सब्जियाँ उगा रखी हैं। यह मक्का एक ही पेड़ है और भी पेड़ है इनके। तो गाइस यह है पंकु लोगों का पहाड़ी गार्डन जो यहाँ पे आपको दिख रहा है। इसमें मक्के, शिमला मिर्च और मिर्ची और भी यहाँ पे यहाँ पे हल्दी और होर की ये देख सकते हो। आजकल इसमें मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पे घास हो रही है, देख सकते हो इधर किनारे किनारे इसके अंदर अभी इन्होंने घास निकाली नहीं है। और ये इनके नींबू के पेड़ जिस पे बहुत ज़्यादा अभी नींबू आ रखे हैं, पीछे को आपको दिख रही होगी गाइस पहाड़ी बाकली। तो यहाँ पे यहाँ पे जातरा लगा रहा है, देख सकते हो पंगू। तो यहाँ पे कानू भाई जातरा लगा रहे हैं, आपको दिखाते हैं ये यहाँ पे आते ही सारे डिब्बा बजा रहे हैं। मेरे को लग रहा है जगरी बनेगा बाद में, गांव का जगरी का। तो गाइस ये उधर बिच्छू घास और इधर का है पहाड़ी गार्डन। तो यहाँ पे ये है बिच्छू घास, देख सकते हो यहाँ पे छोटे छोटे कांटे हो रखे हैं ये, इस पे कांटे नहीं हो रखे, हम इसको ऐसे हाथ से तोड़ देते हैं। इस पर अभी ये नहीं पते हैं तो इस पर भी कांटे नहीं आ रखे। ये ये बिच्छू घास ही है गाइस, और घास नहीं है क्योंकि इस कांटे देख सकते हो सबूत के तौर पे इस पर कांटे नहीं हो रखे आजकल। तो इसे हम हाथ से ऐसे ही कितने भी अभी तोड़ सकते हैं। ये मेरे हाथ में बिच्छू घास कांटे क्योंकि इस पर हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, नहीं पत्ते हो रखे। और यह है चू जिससे मिठाई बनती है, ये पहाड़ी चू कह सकते हो उसे, चू होता है पहाड़ी चू, और भी पका नहीं है। और इधर हो रही है ताई जी लोगों की मिर्ची। तो गाइस ये और क्या है ताई जी की यहाँ पे मिर्ची और क्या अभी मिर्ची भी आ चुकी है थोड़ा बहुत। और यहाँ पे कानू लोगों ने यहाँ पे अपनी क्यारी कर रखी है, कानू लोगों ने वहाँ से नीचे गांव से यहाँ तक क्यारी कर रखी है यहाँ पे। तो यह है मक्के की क्यारी जो इस पर कानू, और इस पर कीड़े भी लग गए मक्के पे, देख सकते हैं यहाँ पे। ये पूरे मक्के ने पूरे बर्बाद कर दी फसल, मतलब इसे मक्के तो होंगे अब छोटे होंगे। और यहाँ पे हो रहे हैं कद्दू के पेड़ और नींबू के पेड़, और यहाँ पे पहाड़ी सोयाबीन जो वाइट कलर के होते हैं सोयाबीन। तो ये और क्या गाइस यहाँ पे इतने ताई लोगों ने सोयाबीन बोर के, पहाड़ों में आजकल यही फसल हो रही है सोयाबीन और अलग अलग करके। और यहाँ पे एक फूल हो रही है जालीदार करके, छोटे छोटे आपको फूल दिख रहे होंगे जालीदार, यहाँ पे जालीदार वाली फूल हो रही है। तो गाइस फाइनली आ चुके हैं मलवागली से घूमकर, और अभी हम पहुंच चुके हैं बॉबी लोगों के घर में, और सभी लोग पहुंच चुके थे जो अभी हम थोड़ा मलवागली हम ऐसे गए थे घूमने के लिए, और अभी हम आ चुके हैं बॉबी लोगों के घर। तो यहाँ पे सभी लोग अभी और बैठे हैं। और आजकल बॉबी लोगों की आजकल लौकी लगी है, आजकल इनकी पहाड़ी सब्जी जो लगी है आजकल इनके घर में, तो आजकल वो दिखाते हैं, क्योंकि आजकल हमारे घर में तो अभी सब्जी लगी नहीं है, इनके वहाँ लग चुकी है। मतलब गाँव में भी बहुत, मतलब खाली इनके वहाँ भी सब्जी लगी हुई है और गाँव में किसी के वहाँ भी ज़्यादा सब्जी लगी नहीं हुई है। तो अभी इनकी सब्जी दिखाते हैं, इनकी सब्जी बॉबी लोगों की आजकल सब्जी क्या क्या हो रही है घरों में। तो गाइस यह बॉबी लोगों की एक लौकी यहाँ पे लगी हुई है और एक लौकी यहाँ पे लगी है, देख सकते हो पहाड़ी सब्जी। अभी दो ही लौकी लगी है इनकी बस। तो जब इस बार की यहाँ पे चौमास में बस इनकी अभी दो ही लौकी लगी है, अभी फूल आ रहे हैं छोटे छोटे। तो एक ये है और ये है। तो यहाँ पे अभी एक चिचन भी लगा है। तो इस प्रकार से इनका गार्डन।
तो गैस यह देसी, मैं यह है देसी करेला, जो पहाड़ी करेला होता है थोड़ा वाइट होता है और बहुत छोटा होता है, तो ऐसे होता है पहाड़ी करेला, तो इतने होता है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है इतना ही होता है। और यह देसी करेला का बीज हो रखा है। तो आज पहाड़ी करेला बहुत कम होता है दिखने को, अब बहुत कम मिलता है, क्योंकि अब लोग देसी करेला बोलते हैं, क्या देसी करेला बहुत ज़्यादा भी होता है, तो इसीलिए इसीलिए यहाँ पे देसी करेला को ज़्यादा लगाया जाता है। और यह इनकी बॉबी लोगों की क्यारी, इधर को इनकी मिर्ची की खेती, इधर को मिर्ची की खेती कर रखी है। और इधर को यहाँ पे एक मसाला होता है, जखी है इसका नाम, तो यह है जखी के पेड़ यहाँ पे। तो ये बीन के पेड़ यहाँ पे अभी भी हो रही है, इससे छोटे छोटे भी एक बीन और लगा हुआ है, क्योंकि बीन, बीन का सीज़न अभी है नहीं, और तब भी यहाँ पे बीन लगे हुए हैं बिना सीज़न के। और इधर को इनकी मिर्ची की क्यारी, भिंडी मिर्च है, और इधर को देख सकते हो। तो यहाँ पे बॉबी लोगों ने एक पुतला भी बनाया है, क्योंकि रात को जंगली जानवर जैसे सुअर और जो आते हैं जानवर खाने के लिए मिर्ची को, तो उससे डरते हैं। तो अभी बारिश का मौसम बन चुका है दोबारा से। और इस प्रकार से गार्डन, पहाड़ी गार्डन होते हैं इस प्रकार से। तो गाइस यह बॉय लोगों के पिछले साल के यहाँ पे झाड़ी रखे गए हैं, यह फिर जो और ये ख़राब भी हो रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे ख़राब होने लगे, काले काले होने लगे हैं पिछले साल के। जो नए अभी नए साल के इन्होंने अंदर ही रखे हैं, क्योंकि पिछले साल के झाड़ी निकालेंगे झाड़ू मारने के लिए। और ये होते हैं खजूर, जो खाने वाले खजूर होते हैं उनके होते हैं। तो गाइस फाइनली इसी ब्लॉग को करते हैं यहीं पर एंड, फिर मिलेंगे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।